एलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद है आप सब अच्छे होँगे अच्छे रहना फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे ठंबनेल के बारे में जो ठंबनेल होता है उटूब का एक तरह से आई नहीं होता है और फ्रेंड्स आप सबको पते ही है कि थमनेल के बिना यूटूबर बनने की कलपना भी नहीं की जा सकती कारण कि बिना थमनेल के हमारी वीडियो को देखेगा कौन तो थमनेल का हमारे वीडियो के लिए बहुत अधिक महत्तव है बहुत अधिक वो जरूरी है और thumbnail भी बड़ा impressive thumbnail अगर हो तो उसका बहुत ज़्यादा असर रहता है तो आज हम जानेंगे कि एक impressive thumbnail और एक अच्छा thumbnail हम mobile के जरीए कैसे बनाएं mobile से हम thumbnail को कैसे बनाएं तो friends इसके लिए अभी हम चलते हैं mobile की screen recording पर और आपको दिखाते हैं कि thumbnail को हम कैसे बनाते हैं क्योंकि देख रहेखिए thumbnail के कारण ही वीडियो पर millions में वीजाते हैं क्योंकि हमारा जो thumbnail है हमारी जो वीडियो है हम कितनी ही मेहनत से वीडियो क्यों न बना लें वीडियो बनाने के बाद जब हम उसको YouTube पर upload करते हैं तो viewer के पास video केवल और केवल तीन सेकिंड के समय के लिए ही हमारे वीडियो पे decision होता है कोई viewer हमारी वीडियो को देखने के लिए सिरफ तीन सेकिंड का ही समय लगाएगा तो क्यों न जब हमारे पास समय ही तीन सेकिंड का है तो क्यों न हम अपना thumbnail जो एक impressive thumbnail बनाएगे एक catchy thumbnail बनाएगे ताकि जो भी हमारा viewer है उस thumbnail को देखे और उसको देखते हैं उस पर प्लिक करें इस तरह से हमारा CTR बढ़ेगा और CTR बढ़ेगा तो हमारे viewer भी बढ़ेगे YouTube impression बेजएगा और हमारे view अच्छे आएगे और हमारी earning भी होगी तो friends आज जानते हैं हम mobile पे thumbnail कैसे बनाते हैं हमारी pixel app को ओन कर लेते हैं ओपन करने के बाद pixel app के बाद हम इसमें सबसे पहले इसका image size जो है वो हम thumbnail का size select करेंगे वैसे 1280-720 जो standard size होता है thumbnail का वो HD quality के लिए लेकिन हम इसको Ultra HD 2K में बनाएंगे तो इसके लिए हम 2560 और 1240 है 2560 और 1440 को हम select करेंगे देखे friends select करने के बाद अब हम अब हम देखते हैं इसको सबसे पहले हम color change करेंगे तो friends color change करने के लिए हमने color को select किया और color select करने के बाद इसको हम write करेंगे और उसके बाद अब देखिए यह हमारा एक तरह से background का color हमने select कर लिया है तो अब हम हमारी gallery में जाएंगे और gallery में अब हमने जो हमारी picture को select किया है thumbnail के लिए उस picture को हम select करेंगे और picture PNG में हो PSD में हो जिस भी format में हो आप उसको ले सकते हैं PNG ही इसमें होती है अगर PNG नहीं है तो आप उसके लिए remove इजी software के जरीए भी इसको आब इसकी background को remove कर सकते हैं तो हमने अपनी picture को यहाँ पर select कर लिया है अब friends हम इसमें stroke लगाएंगे और हमने stroke select किया enable करने के बाद हम इसको stroke का जो थोड़ा सा stroke size हम इसकी 4 पर कर देते हैं और 4 करने के बाद हम blur जो है उसको थोड़ा सा इसकी background blur को blur करने के बाद देखे थोड़ा सा यह हमारा इतना अच्छा लगने लगा है तो friends यह देखे हम इसकी brightness को थोड़ा सा बढ़ाएंगे और थोड़ा सा contrast को भी बढ़ाएंगे ताकि यह देखने में थोड़ा सा इसकी जो lining है वो अच्छी लगे यह हमने थोड़ा सा contrast को भी बढ़ा दिया है देखे फ्रेंड्स अब हमारे देखने में यह इस तरह से लग रहा है तो friends अब हम यह हमारा picture जो select हो चुकी है set हो चुकी है उसके बाद हम इसको लोग करेंगे और लोग करने के बाद हम प्लस वाले icon से अब हम text जो है वो लिखेंगे तो text के लिए हम edit करेंगे और इसमें हम जो आज text लिखने वाले हैं उस text में है ऐसे बनाते हैं ऐसे बनाते हैं तो हमने ऐसे बनाते हैं select कर लिया और इसको हम थोड़ा सासाइज इसका बढ़ा करेंगे थोड़ा से इसको गुमा भी दिया है ताकि थोड़ा देखने में ठीक लगे इसाइज हमने बड़ा किया बड़ा करने के बाद अब देखी देखी थोड़ा सा ठीक हाँ ये इसे के थोड़ा ठीक है अब इसके हमने कोपी की और copy करने के बाद edit text में गए edit में जाने के बाद हमने इस पे लिखना है capital letter में thumbnail तो friends हमने thumbnail लिख लिया है और इसको हम अब यहाँ पे थोड़ा से इसको भी data करके ऐसे लगाएंगे तो friends यह देखी अब हमने इसके copy और अलग से की है और उसको भी हम edit करेंगे text edit करने के बाद उसके हम लिखेंगे font से तो हमने यह font से लिख दिया है और देखे friends यह थोड़ा सा कुछ अजीब लग रहा है इसके हम bracket में कर देते हैं इसको यह हमने इसके लिए bracket लगा दी है space और यह ok अब देखे friends यह हमारा thumbnail का almost जो text और photo है हमारी वो final हो चुकी है अब हमें इसमें चार चांद जो लगाने हैं हमने इसको थोड़ा सा सुधारी करन जो करना है इसका वो हम करेंगे ताकि देखने में यह आप सब को अच्छा लगे तो इसके लिए सबसे पहले हम इसको bold करेंगे thumbnail को bold किया और bold करने के बाद एक हमने shape में गए और shape में जाने के बाद एक shape को select किया और यह shape thumbnail के size की ही shape है तो हमने इसको thumbnail के size में और thumbnail के जैसे ही उपर घुमा लिया और यहाँ पे हमने इसको paste कर दिया अब friends आप सब कहेंगे कि इसने थमने लिख भी दिया और लिखने के बाद फिर उसको ढख भी दिया तो friends मेरा मकसद इसको ढखना नहीं है और इसमें यह देखें हमने black colour कर दिया है black colour करने के बाद अब जो हमारा text इसके पिछे छुप चुका है उसको हम बाहर कैसे लेके आए तो उसको बाहर लेके आने के लिए हमने अपने थमनेल की जो लेर है उसको स्लेक्ट करेंगे और यहां स्लेक्ट करने के बाद ऐसे इसको उपर लेके जाएंगे तो देखिए हमारी थमनेल की लेर उपर एकदम आ चुकी है यह हमारा टेक्स्ट एकदम से उपर कर सामने आया है तो फ्रेंज्स आप भी इसको एक बार आजमाएं यह त्रिक बहुत अच्छी है और अब हम इसका एक बार जो स्टोक का साईज होड़ा सा बढ़ा जयते हैं और अब हम जो हमारी हमने यह थमनेल का थोड़ा साइज बढ़ाया हमने स्पेस बढ़ा दिया है अब हम यह जो हमारा बोक्स है बोक्स को भी हम थोड़ा सा इसको स्ट्रोक में लेंगे थोड़ा इसका स्ट्रोक हम बढ़ाएंगे तो हमने इसको सेवन तक बढ़ा के कर दिया ह अब देखिए यह border में थमने लिखा हुआ बहुत बहुत बहुतरिन लग रहा है तो friends अब number है हमारा इसको हम merge करेंगे ताकि यह हिले ना हमने दोनों को select करके okay कर दिया और यह thumbnail हमारा merge हो चुका देखिए background के साथ अब यह ranking हिलेगा नहीं तो यह हमारा thumbnail त्यार हो चुका है और अब बारी है हमारे essay बनाते हैं इसको हम log करेंगे और log करने के बाद अब essay बनाते हैं कि बारी है अब इसको essay बनाते हैं को हम सबसे पहले तो इसके लिए हम इसको bold करेंगे और bold करने के बाद तो friends सबसे पहले हम stroke में जाएंगे और इसका जो stroke size थोड़ा सा बढ़ाएंगे हम 7 करेंगे और white जो हमारी white में थोड़ा कम करके हम 4 पे ले आते हैं तो हमने इसको stroke लगा दिया है stroke लगाने के बाद तो friends देखिए हमारा ये thumbnail ऐसा नज़र आएगा अब देखते हैं phone से से तो friends phone से में सबसे पहले हम इसके phone को select करेंगे और जो हमारा bracket का phone है वो हम normal रहने देंगे उसके बाद जो phone है अकेले phone के ही phone को हम change करेंगे तो देखिए आप हमने इस phone को change कर दिया है और change करने के बाद ये phone ऐसा नज़र आएगा तो अब हम जो हिंदी में हमने say लिखा हुआ है say का phone भी हम change करेंगे और उसको change करने के बाद देखिए ये phone ऐसा नज़र आएगा ये देखिए एकदम impressive तो friends ऐसे हमने font के size को और font के design को select कर लिया है और अब देखिए ये हम इसको इस जगह पे place करेंगे तो अब हम सबसे पहले ये देखिए draw हमने draw में गए और draw में जाने के बाद हमने इसके उपर ये ऐसे कालिक पूथ दी friends आप कहेंगे इसने लिख भी दिया और लिखने के बाद इस पर कालिक भी पूथ दी तो friends ये कालिक जो हमने इसके ओपर पोती है वो हमें बहुत बढ़िया result देगी देखिए अब इसको हमने थोड़ा साफ कर दिया है और अब इसका stroke भी हम लगाएंगे थोड़ा stroke हम कर देते हैं ओके और ओके देखिए अब friends हम जो हमारा वही formula है हम phone से की layer को उठाएंगे और phone से की layer को उठागे ये ओपर लेके जाएंगे तो देखिए देखिए friends कितना अच्छा लग रहा है हमारा phone एक डम से उभर कर आया है ये देखिए friends तो हमने phone से को background पर paste कर दिया है लेकिन ये स्थाई नहीं है क्योंकि ये हाथ से दाएंबाएं हिल सकता है इसके लिए हमें इसको merge करना होगा और merge करने के लिए हम वही formula लगाएंगे ये दोन्नों को हमने select किया select करने के बाद merge और ये ok तो देखिए friends अब ये एकदम से ok हो चुका है और ये merge हो गया है merge होने के बाद अब हम इसको सबसे पहले देखिए इसको हम अब अब हमने ये logo जो YouTube का logo हमने select किया हुआ है ये पहले से ही एक download करके रखा गया था इसको हम यहाँ पे paste करेंगे और इसकी हम stroke इसका 10 कर देते है stroke के बाद इसकी opacity हम कम करते है जी देखिए और जी situation को जी हम कम किया और brightness को थोड़ा सा बढ़ाया है contrast को थोड़ा सा बढ़ाया है जी तो अब आप देखिए ये एक तमसे हमारी background के color के साथ match हो चुका है इसको size थोड़ा से इसको हम resize कर लेते हैं अब हम इसकी एक copy करेंगे friends तो हमने इसकी copy कर ली है और copy को यहाँ पर paste करेंगे और देखिए friends इसकी एक copy हमने यहाँ कर ली है और अब हम इसकी एक copy और करेंगे और इस copy को हम यहाँ पर paste करेंगे यहाँ पर paste करने के लिए यह देखिए फ्रेंट्स हमने यहाँ पर paste कर दिया है इसको थोड़ा सा हम shape में ले आते हैं इसको यहाँ पर और इस center को थोड़ा सा इसको यहाँ पर paste करते हैं और एक copy और करी है हमने copy करने के बाद इसको यहाँ पर यहाँ पेश्ट कर दिया अब एक copy को center में पेश्ट करेंगे उसके बाद एक copy हम और कर लेते हैं तो उस copy को हम यहाँ पे यहाँ पेश्ट करते हैं तो देखिए friends अब हमारा जो यह thumbnail का जो हमने भी लोगो पेश्ट किया है इसको हम उपर कैसे जो हम इनको पीछे कैसे नीचे कैसे लेके जाएंगे यह हमने देखिए अपनी photo को और हमारे text को इनकी layer को उठाया और हमने सब से उपर इनको रख दिया है तो friends हमने यह रख दिया अभी भी एक जो हमारा background में छुट गया था उसको हम अब फिर उसी process से वापिस लेके जा रहे हैं बाकि सब को लोग कर देते हैं layer को तो हम उस process में जाएंगे दुबारा और इसको एक बार फिर जो एक छुट गया था इसको हम वापिस नीचे की तरफ लेके आएंगे इसको सबसे पहले select करेंगे select करने के बाद तो देखिए friends हम layer को phone से को उपर उठाया अब हम उसके बाद देखिए यह हमारी photo है हम photo के यह photo को उठाया और photo को उठाने के बाद अब हम जो thumbnail की layer को इसको भी उपर ले जाते हैं फिर phone से की layer को भी उपर लेके गए है तो अब देखिए अब हमारी यह layer एकदम से उपर आ चुकी है और वो YouTube का logo हमारा background में पूरी तरह से जा चुका है अब हम सब इन सब को save कर लोग कर देते हैं और लोग करने के बाद देखिए friends अब यह कितना अच्छा हमारा logo बन के त्यार हुआ है इसको हम save कर देते हैं save करने के बाद तो अब हम देखिए friends यह हमने हमारी image जो हमारी है वो save हो चुकी है अब इसको हम light room में जाएंगे और थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए हमने light room को open किया है और light room में हम photo select करेंगे यह हमने thumbnail को select कर लिया है select करने के बाद हम light पर click करके और इसके contrast को हम 70 तक बढ़ाएंगे और highlight को थोड़ा सा highlight और shadow उसके बाद हम whiteness को भी थोड़ा सा बढ़ाते हैं और black black को भी set करके और इसको हम save कर देते हैं तो देखे फ्रेंट्स अब यह हमारा एक बहतरीन ultra HD टूके में हमारा जो thumbnail है वो त्यार हो चुका है तो फ्रेंट्स अगर आपको आज की यह मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे like करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को subscribe करें तो कि आपका एक subscriber करना जरिया ही मुझे success कर सकता है आपका एक एक छोटा सा subscribe आपको सिरफ और इस subscribe के जो लिचे विखे लाल बटन को आपने सिरफ और सिरफ काला बनाना है और आप मुझे subscribe दरें मुझे धेड़ सारा प्यार दें आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंग जैभरत गुंदे मातर